बॉल्यूड सिर्व स्क्रीन प्रेजेंटिंग लायन जलेवी जरूर खिलाओंगा उसके पास इतने पैसे नहीं है कि वो अपने छोटे भाई को जलेविया खिला सके सरू कहता है कि एक दिन हम दुकान की सारी जलेविया खरीद लेंगे अब कोईले के बदले ने थोड़ा सा दूद दिया जाता है और ये दोनों भाई खेलते हुए अपने घर वापस पहुँच जाते हैं जहां पर सरू और गुड़ू की एक छोटी बहन भी है ये तीनों अपनी मा के साथ रहते हैं सरू की मा अपने दोनों बच्चों से पूस्ती क्यों दूद कहां से लेकर आए लेकिन वो इस बात का कोई भी जवाब नहीं देते सीरात को सरू का भाई गुड़ू काम पर जा रहा होता है सरू कहता है कि मैं भी तुमारे साथ काम पर चलूँगा उसका भाई कहता है कि तुम मेरे साथ नहीं चल सकती क्योंकि काम पर बोरिया उठानी पड़ती है और इस काम के लिए तुम बहुत छोटे हो सरु अपने सिर के ओपर चियर उठाकर दिखाता है साथी साथ उस साइगिल भी उठाने की कोशिश करता है सरु कहता है कि मैं कोई भी काम कर सकता हूँ सरु के जित करने पर उसके भाई को उसे अपने साथ ले जाना पड़ता है ये दोनों की दोनों एक ट्रेन स्टेशन पहुंसते हैं सरु अपने भाई गुड़ू की गोद में ही सो जाता है उसका भाई उसे उठाने की कोशिश भी करता है पर सरू बहुत छोटा है उसे बहुत नीदा रही होती है वो कहता है कि मुझे सोने दो सरू का भाई गुड़ू उसे एक बैंच पर लिटा देता है और कहता है कि मैं कल सुबह काम करकर वापस लौट जाओंगा तुम यही पर रहना जाने से पहले सरू अपने भाई को कहता है कि जब तुम लौटोगे तो जलेबी लेकर आना वो कहता है कि ठीक है सरू कहता है दो हजार जलेबिया इसके बाद उसका भाई गुड़ू काम पर चला जाता है कुछी देर बाद जब रात और भी गहरी हो जाती है स्टेशन पूरी तरह से खाली हो जाता है इस पूरे स्टेशन पर सिर्फ एक ही बच्चा होता है और वो होता है सरू सरू वहें प्लैटफॉम पर खड़ी एक ट्रेन में जाकर बैठ जाता है कुछी देर बाद उसे नीद आ जाती है सुबह जब उसकी नीद खुलती है तो ट्रेन चल रही होती है सरू ये देखकर घबरा जाता हूँ ट्रेन में चारोतरा भागता है वो अपने भाई को आवाज भी देता है साथी साथ ओ ट्रेन के दरवाजे खोलने की भी कोशिश करता है पर दरवाजे पूरी तरह से लॉक्ट होती है इसलिए ट्रेन के कई बार रुकने के बाद भी ओ ट्रेन से बाहर नहीं निकल पाता ट्रेन की बोगी पूरी तरह से खाली है सरू भूका प्यासा इस ट्रेन में फस्ट चुका है उस दिन का सफर ते करने के बाद ट्रेन कलकत्ता वेस्ट बंगाल पहुंच जाती है यानि सरू के घर से 16 किलो मिटर दूर सरू मध्य परदेश के खांडवा डिस्ट्रिक्ट से है वो स्टेशन पर उतरता है जहां पर बहुत ज़्यादा भीड होती है वो टिकट काउंटर पर जाता है और कहता है कि मुझे अपने घर जाना है पर यहाँ पर सब बंगाली में बात कर रहे होते हैं सरू को किसी की बात समझ में नहीं आती वो वहीं स्टेशन पर बैठे अपनी जैसे कुछ बच्चों के साथ जाकर बैठ जाता है जिनके पास कोई भी घर नहीं होता पर कुछी देर बाद यहाँ पर कुछ लोग आते हैं जो उन बच्चों को उठाकर अपने साथ ले जा रहे होते हैं सरू किसी तरह से वहाँ से भाग जाता है और वो एक बार फिर से रात के अंधेरे में इस बड़े शहर में पूरी तरह से अकेला है उसे भाग भूग भी लगी होती है तबी उसे देवी माता की एक मूर्ती देखती है वो देवी मा को नमन करता है और देवी मा के चर्णों में जो प्रसाद होता है वो उस प्रसाद को खाता है अगली सुबर सरू ट्रेन ट्रैक पर चल रहा होता है क्योंकि वो अपने घर जाना चाता है तब ही यहाँ पर एक औरत आती है जिसका नाम नूर होता है वो सरू से पूस्ते की तुमारा घर का है वो कहता है कि गनेस दिले यह मंद्य परदेश में इतना छोटा गाऊ होता है जिसके बारे में किसी को कुछ नहीं पता होता नूर उसे अपने घर ले जाती है उसे खाना खि़लाती है नलाती है वो कहते है कल सुबह एक आदमी आएगा जो तुम्हारी मदद करेगा वो तुम्हें तुम्हारी मम्मी से मिलवा देगा अगली सुबह यहाँ पर रामा नाम का एक आदमी आता है वो सरू की पूरी बॉडी चेक करता है और नूर को धीरे से कहता है कि तुमने बहुत अच्छे से काम किया उन्हें ऐसी लड़के की तलाश दी सरू को इन दोनों पर शक हो जाता है इसलिए मौका देकर इस घर को छोड़ कर भाग जाता है सरू अपने कई दिन हावड़ा ब्रीच के आसपास गुजारता है उसे हमेशे अपनी मम्मी की याद आती है कि किस तरह से उसकी मम्मी पत्थर थोड़ा करती थी और वो अपनी मम्मी की मदद क्या करता था सरू अपनी मम्मी से बहुत प्यार करता है पर अब वो यहां से 1600 किलो मीटर दूर है जिसके बारे में सरू को कुछ भी नहीं पता सरू को इसी तरह से यहांबर दो महीने पीच जाते हैं और एक सुबा जब बारिश हो रही होती है तो वो एक कैफे के बाहर बैठा होता है कैफे के अंदर एक लड़का काफी पी रहा होता है और बाहर से सरू उसकी नकल उतार रहा होता है वो लड़का बाहर आता और सरू को कुछ खाने के लिए देता है इसके बाद वो सरू को अपने साथ पुलिस टेशन ले जाता है वो बताता है कि इस लड़के को बंगला बोलनी नहीं हाती, ये हिंदी में बात करता है जब मैंने इस से पूछा कि ये कहां से है, तो इसने बता है कि ये गनेस तल्ले से है इस जगा के बारे में न लड़के को ना ही पुलिस वाले को कुछ पता होता है क्योंकि ये मध्य परदेश में एक बहुत छोटा सा गाउं है गड़का सरू से उसकी मम्मी का नाम भी पूस्ता है सरू कहता है कि मेरी मम्मी का नाम अम्मी है दरसल उसे अपनी मम्मी का नाम नहीं पता होता पुलीस उसके पेरेंस को ढूनने की बहुत कोशिश करती है पर सरू के घर का, उसके गाओं का, उसके परिवार का कुछ भी पता नहीं चलता इसलिए पुलीस उसे एक अनाथ आश्रम में भेज देती है सरू तीन मेहने वहाँ पर गुजारता है और तीन मेहने के बाद सरू से एक लेड़ी मिलने आती है जिसका नाम मिसिस सूद होता है वो सरू को बताती है कि पिसले तीन मेहनों से हम तुमारी अम्मी को तुमारे परिवार को ढूडने की कोशिश कर रहे हैं पर कुछ भी पता नहीं चला हमने न्यूस पेपर में इस्तिहार भी दिया जिस न्यूस पेपर को हर रोज डेड़ करोड लोग पढ़ते हैं पर इसका भी कोई फायदा नहीं हुआ सरु कहते है कि मेरा घर यहां से बहुत दूर है मैं अपनी अम्मी के पास गुड़ू के पास जाना चाहता हूँ मिसिस सूद कहती कि हमने हर जगा तलाश करने की कोशिश की अब इंतिजार का कोई फायदा नहीं है एक आस्टेलियन कपल है जो तुम्हें अडॉप्ट करना चाहता है और अब सरू को आस्टेलिया भीज दिया जाता है जहां पर मिस्टर जॉन और उनकी वाइब सू जिन्होंने सरू का डॉप्ट किया होता है उसे देखकर वो बहुत खुश होते हैं सरू को ये अपने घर ले आते हैं चोटे से मिट्टी के घर में रहने वाला सरू जब इस घर को देखता है तो वो पूरी तरह से हैरान होता है साथी साथ वो बहुत गुमसुम भी होता है क्योंकि ये देश यहां की हवा मिट्टी सब सरू के लिए पूरी तरह से नए है सरू की मौम जिसका नाम सू है जिसने सरू का अडॉप्ट की है वो सरू से इंगलिश में कहती कि मुझे पता है कि तुम्हारा सफर इतना आसान नहीं था तुम मुझे इस वक्त कुछ नहीं बता सकते पर एक दिन तुम मुझे सब कुछ बताओगे सरू धिरी धिरी इनकी भाषा इनका रहन सेन सीखना शुरू कर देता है बहुत जल्द वो इन सब के साथ कमफर्टिबल हो जाता है मिस्टर जॉन और उनकी वाइप सू सरू से अपने बेटी की तरह प्यार करती है वो इसकी जिन्दगी में किसी तरह की कोई कमी नहीं होने देती एक साल बाद ये एक और बच्चे को अडॉप्ट करते हैं जो इनके साथ अर्जेस्ट नहीं हो पाता वो अपने आपको नुक्सान पहुचाना शुरू कर देता है पर मिस्टर जॉण और उनकी वाइप इस बच्चे को कंट्रोल करने की समझाने की कोशिश करते हैं क्योंकि वो इसकी मदद करना चाते हैं उसी रात को मिसी सू रो रही होती है सरू उनके पास जाता है उनके आशू पोस्त है और उनके गले से लग जाता है यानि कि अब उसने पूरी तरह से उन्हें अपनी मौम मान लिया है दीरे दीरे वक्त बीता और 20 साल बीच जाते हैं सरू अब बढ़ा हो चुका है मिस्टर जॉण और उनकी वाइप जो सरू के मौम डैड है उनको सरू पर गर्व होता है वो होटल मैनेजमेंट की पढ़ाई करने के लिए मैलबॉन जा रहा होता है वो अपने उस भाई से भी मिलता है जिसे मिस्टर और मिसिस जॉण ने सरू के बाद एडॉप्ट किया था लेकिन ये दोनों एक दूसरे को पसंद नहीं करते सरू अब होटल मैनेजमेंट की इंट्रोडक्टरी क्लास में पहुँच जाता है जहाँ पर सब अपने बारे में बताते है सरू कहता है कि वो अपना होटल खोलना चाता है साथ ही वो ये भी बताता है कि वो इंडिया में कैलकटा से है इसके बाद यहाँ पर जितने भी स्टूडेंट्स होते हैं वो सब के सब हाउस पार्टी रखते हैं जहाँ पर सरू भी जाता है यहाँ बहुत सारे इंडियन स्टूडेंट्स भी होते हैं इसलिए यहाँ पर खाने में बहुत सारा इंडियन फूड होता है और सरू जब वहाँ पर जलेबिया देखता है तो उसे बच्पन का उलमा याद आ जाता है जब उसने अपने भाई गुड़ों से जलेबी खाने के लिए कहाता और जवाब में उसके भाई गुड़ों ने कहाता कि वो उसे जलेबी जरूर खिलाएगा सरू ने कहा था कि एक दिन वो सारी जलेबी खरीद लेंगे सरू को जब इलमा याद आता है तो उसकी आँखों में आशू आ जाते है और वो अपने दोस्तों को बताता है कि वो कैलकटा से नहीं है वो किसी और जगा से है बच्पन में वो खो गया था वो एक ट्रेन में बैट गया था और जब ट्रेन रुकी तो वो कैलकटा पहुँच गया था यहाँ पर एक लड़का उससे पूसता है कि वो ट्रेन में कितने दिन तक था सरू कहता है दो-तिन दिन तक वो लड़का उसके गाउं का नाम पूसता है सरू कहता है गनेस तले लेकिन सरू को अब ये भी नहीं पता कि यो अपने गाउं का नाम अच्छे से प्रनाउंस कर पा रहा है की नहीं क्योंकि उसे हिंदी बोलनी नहीं आती वो अब सिर्फ इंग्लिश बोल सकता है यहां पर एक लड़का उसे कहता है कि कैलकाटा के हावड़ा ब्रिस से जहां पर तुम बच्चपन में पहुँचे थे गर वहां से हम टाइम और ट्रेन की स्पीड को कैलकुलेट करें और वापस जाएं तो हम तुम्हारे गाओं के आसपास की रेडियस में पहुँच सकते हैं यहां पर एक लड़की उसे गूगल अर्थ के बारे में बताती है वो कहती है गूगल अर्थ के सारे तुम दुनिया की किसी भी जगा को ढूंड सकते हो पर सरू इस बारे में और ज़्यादा बात करने से मना कर देता है इसके बाद यह पार्टी से निकल जाते हैं सरू के साथ एक लड़की भी होती है जिसका नाम लूसी होता है यह दोनों एक दूसरे की तरब अट्रैक्टिड होते हैं इसलिए Google Earth application के जरिये साथ साथ इस्टेशन से अपने घर की जो दूरी होती है उसकी calculation करके हर तरह से अपने गाउं गणे सतले को दूडने की कोशिश करता है पर उसकी सारी कोशिश पूरी तरह से बेकार हो जाती है दीरे दीरे वक्त बीता और तीन साल बीच जाते हैं लूसी का और सरू का रिष्टा बहुर भी गहरा हो चुका है ये दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं पर सरू आज भी अपने परिवार के लिए परिशान है उसे कई बार अपने भाई की छवी दिखती है उसे ऐसास होता है कि उसका भाई उसे कह रहा है कि उसे घर चले जाना चाहिए सरू अपने परिवार की यादों में उन्हें ढूनने में इतना खोया होता है कि धीरे धीरे वो लूसी से अलग हो जाता है वो लूसी से कहता है कि तुम मुझसे बहतर इंसान डिजर्फ करती हो लूसी और सरू अलग हो जाते हैं कई महिनों के बाद लूसी को सरू जब एक दिन एसकेलेटर पर देखता है तो वो उससे बात करता है वो लूसी से कहता है कि वो उससे बहुत मिस करता है इसके बाद एक बार फिर से दोनों एक दूसरे के बहुत close आ जाते हैं लोसी सरू से कहते हैं कि तुम्हें अपनी मौम के पास जाना चाहिए उन्हें तुम्हारी जरुत है सरू अपनी मौम के पास जाता है जिनकी तबियत खराब होती है सरू को आस तक ये लगता था कि उसकी माम ने उसे इसलिए अडॉप्ट किया क्योंकि वो कभी माँ नहीं बन सकती पर सू सरू को बताती है कि मैं माँ बन सकती थी पर मैंने और तुमारे डैड जॉन ने डिसाइड किया था कि हम दो बच्चों को अडॉप्ट करेंगे क्योंकि इस दुनिया में बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिन्हें माबाप की परिवार की जरूरत है वो सरू को अपने बच्चपन का एक एक्स्पिरियंस भी बताती है वो कहती है कि मेरे डैड बहुत ज़्यादा अलकॉल पीते थे वो एक अच्छे इंसान नहीं थे मैं हमेश्या डरी-डरी रहती थी और एक दिन जब मैं अपने घर के पीछे गई तो मैं चाहती थी कि धरती मुझे निकल ले तब ही मुझे खेट के दूसरी तरब एक बच्चा दिखा जिसकी ब्राउन स्कीन थी और अगले पलो बच्चा मेरी साइड में खड़ा था उस पल मुझे एहसास हो गया कि अब मेरी जिन्दगी में सब कुस ठीक होगा फिर तुम और तुमारा भाई मेरी जिन्दगी में आई लेकिन अब तुम उससे बात नहीं करते मुझे तुमारी जरूरत है सरु को यहाँ पर एहसास होता है कि उससे अपनी मौम का साथ देना चाहिए और साथ ही वो अपनी बाईलिजिकल मदर को भी ढूणना चाहता है अपने भाई को ढूणना चाहता है इसलिए एक बार फिर से वो गूगल अर्थ पर अपने गाउं को ढूणने की कोशिश करता है और जब वो इंडिया के अलगलग हिस्सों को जूम करके देखता है तो उसे वो जगह देख जाती है जहां पर उसकी मौम पत्थर थोड़ा करती थी इसके बाद वो धीरे धीरे आसपास के पूरे एरिया को सर्च करता है और उसे अपना गाउं जिसका नाम गणेस तलाई है वो मिल जाता है उससे पता चल जाता है कि उसका गाउं मध्यपरदेश के खांडवा डिस्ट्रिक्ट में है इस बास चो बहुत खुश होता है वो इबात लूसी को और अपनी मौम को भी बताता है उसकी मौम भी उसके लिए बहुत खुश होती है क्योंकि उसकी मौम और उसके डैट चाते हैं कि वो इंडिया जाकर अपने परिवार से मिले सरू अब भारत आ जाता है और वो उस जगह पहुँच जाता है जहां पर उसने अपना बच्च्पन बिताय था वो धीरे धीरे बच्पन की यादों से आगे बढ़ता हुआ उस घर तक पहुच जाता है जहां पर बच्पन में वो अपनी मौम अपने भाई और अपनी बहन के साथ रहा करता था पर अब इस घर में कोई भी नहीं रहता वो आसपड़ों से पूछने की कोशिश भी करता है पर उसकी भाषा किसी को भी समझ नहीं आती और ना ही अब वो हिंदी समझ सकता है तब ही वहाँ पर एक आदमी आता है जिसे इंगलिश आती है सरू उसे अपना अपने भाई का और अपनी बहन का नाम बताता है उससे पूछता है कि जो परिवार पहले इस घर में रहता था अब वो कहां चला गया पर वो आदमी उसकी बात का जवाब नहीं देता वहां से चला जाता है पर कुछी पलों के बाद वो लौट कराता है और सरू को इशारा करता है सरू जब उस तरफ जाता है तो देखता है कि सामने से एक बूड़ी औरत आ रही होती है और ये औरत और कोई नहीं बलकि वो होती है जिसकी गोद में सरू ने अपना बच्वन बिताया था ये उसकी बायलोजिकल मॉम होती है वो उनके गले लगकर बहुत रोता है सरू की मॉम आस तक इस गाओं को छोड़ कर इसी लिए नहीं गई थी क्योंकि उसे यकीन था की एक दिन उसका बेटा लौट कर जरूर आएगा सरू की बहन भी याँ पर होती है वो अपनी बहन को अपने गले से लगा लेता है पर सरू अपने भाई से मिल नहीं पाता उससे पता चलता है कि जिस रात voice अपने भाई के साथ काम पर गया था पर सरू को नीदा रही थी इसलिए उसके भाई ने उसे बैंच पर सुला दिया था और जब उसका भाई जा रहा था तो सरू ने अपने भाई से कहा था कि सुबे जली भी लेकर आना उसी रात को उसके भाई गुड़ू की एक ट्रेन दुगटना में मृत्य हो गई थी यानि की एक मा ने एक ही रात में अपने दोनों बेटों को खो दिया था पर उसकी उमीद इश्वर पर उसकी आस्ता थी जो इतने सालों तक वो अपने चोटे बेटे सरू का इंतजार करती रही और आज 25 सालों के बाद उसका बेटा वापस लोटा है सरू इसके बाद औस्टिलिया में अपने मॉम और डैड को कॉल करता है वो ने बताता है कि मुझे मेरा परिवार मिल गया पर इससे कुछ भी नहीं बदलता आज भी आप मेरे लिए वही हो जो पहले थे आप मेरे मॉम डैड हो इसके बाद सरू उन सभी जगाओं पर जाता है जहां पर वो अपने भाई के साथ खेला करता था और इन जगाओं पर जाकर उसे अपने बच्पन की याद आ जाती है जब वो इनी रास्तों पर अपने भाई के साथ चला करता था सरू को यहां पर एक और बात पता चलती है कि उसका नाम सरू नहीं बलकि शेरू है जिसका मतलब होता है लाइन अंत में हमें कुछ रियल फुटेज दिखाई जाती है जिसमें सरू के वो माबाब जिन्होंने उसे अडॉप्ट किया था वो इंडिया आते हैं इंडिया में सरू की जो असली बाईलिजिकल मौम होती है वो उन्हें अपने गले से लगा लेती है तो ये थी सची कहानी सरू की ओफिशल रिपोर्ट के मुताबिक पता चलता है कि भारत से हर साल 80,000 बच्चे गायब होते हैं लेकिन उसमें से 1% भी बच्चे ऐसे नहीं है जिनकी किस्मत सरू की तरह हो इसलिए इस पूरी कहानी इस पूरी फिल्म के जो हीरो है वो और कोई नहीं बलकि मिस्टर जॉन और उनकी वाइब सू है जो अपने बच्चे पैदा कर सकते थे पर उन्होंने फैसला किया कि वो अपने बच्चे पैदा ना करके उन बच्चों को एडॉप्ट करेंगे जिनके पास घर नहीं है ताकि उन्हें एक अच्छा घर मिल सके अगर इस दुनिया में हर एक इनसान के सोच इसी तरह से हो जाए तो ये दुनिया स्वर्ग बन जाए तो ये थी पूरी कहानी फिल्म लॉइन की ये फिल्म सन 2016 में रिलीज वी थी आइमडीबी पर इसकी रेटिंग है आठ इस फिल्म का बजट था 12 मिलियन डॉलर्स और बॉक्स ओफिस पर इसने कमाई की थी 141 मिलियन डॉलर्स की उमीद करते हैं कि ये कहानी आपको पसंद आये होगी